बिहार शरीफ के नालंदा कॉलेज में दूसरे चरण के चुनाव की मतगणना शुरू। मतगणना को लेकर सुरक्षा व्यवस्था सख्त, अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती। चिराग पासवान ने लिया चुनावी मैदान में उतरने का फैसला। 2 सीटों पर अकेले उपचुनाव लड़ेगी एलजेपी, जल्द होगा उम्मीदवारों के नामों का ऐलान। पटना में बिहार कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा के घर में हुई चोरी, नकदी के साथ जरूरी दस्तावेज भी ले गए चोर, पुलिस ने 3 लोगों को किया गिरफ्तार। और बक्सर में पोस्टमार्टम कराने के लिए भी मांगी घूस, सफाई कर्मी ने शव को बनाया बंधक, सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार झारखंड के बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ नुपुर सक्सेना। मधेपुरा जिले के दूसरे चरण में हुए मतदान की गिनती को लेकर शुक्रवार सुबह 7 बजे से ही मतगणना केंद्र ठाकुर प्रसाद महाविद्यालय के आसपास प्रत्याशी और उनके समर्थकों की भीड़ जमा होने लगी है। कड़ी सुरक्षा के बीच शांतिपूर्ण माहौल में सुबह 8 बजे मतगणना का काम शुरू किया गया। वहीं मतगणना केंद्र पर पहुंचे एसडीएम नीरज कुमार और एसडीपीओ अजय नारायण यादव ने मतगणना कार्य का निरीक्षण भी किया। इस दौरान एसडीएम नीरज कुमार ने कहा कि कड़ी सुरक्षा के बीच शांतिपूर्ण माहौल में मतगणना कार्य संपन्न कराया जाएगा। इसके लिए जिला प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है, किसी भी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बता दें कि मधेपुरा सदर प्रखंड के 17 पंचायतों में 450 पदों के लिए हुए मतदान की गणना आज की जा रही है। तो दूसरे चरण के मतदान की गिनती शुरू हो चुकी है। शांतिपूर्ण माहौल में मतगणना हो रही है। कड़ी सुरक्षा व्यवस्था वहां पर इस समय देखने को मिल रही है। मधेपुरा सदर प्रखंड के 17 पंचायतों में 450 पदों के लिए हुए मतदान की गणना कार्य आज की जा रही है। आपको बता दें कि सुबह 7 बजे से ही ये काम शुरू हो चुका है। मतगणना केंद्र ठाकुर प्रसाद महाविद्यालय के आसपास प्रत्याशियों उनके समर्थकों की भीड़ देखने को मिल रही है। कड़ी सुरक्षा के बीच शांतिपूर्ण माहौल में सुबह 8 बजे मतगणना का कार्य शुरू किया गया। तो वहीं मतगणना केंद्र पर पहुंचे एसडीएम नीरज कुमार और एसडीपीओ अजय नारायण यादव ने मतगणना कार्य का निरीक्षण भी किया। इस दौरान एसडीएम नीरज कुमार ने कहा कि कड़ी सुरक्षा के बीच शांतिपूर्ण माहौल में मतगणना कार्य कराया जाएगा। इसके लिए जिला प्रशासन भी पूरी तरह से एक्शन मोड में नजर आ रहा है।
इस वक्त हम मौजूद हूँ मधेपुरा के पीपी कॉलेज में। बता दूं कि मधेपुरा सदर प्रखंड की जो है मतगणना की प्रक्रिया आज सुबह से ही मतलब जारी कर दी गई। 8 बजे से मतगणना की प्रक्रिया जारी कर दी गई। 17 पंचायत को लेकर के जो है काफ़ी समर्थकों के द्वारा जो प्रत्याशी हैं उनके समर्थक आए हुए हैं और काफ़ी अगर बाहर की बात करें तो बाहर में भी काफ़ी भीड़ लगी हुई है। रोड पे मतलब जाने का जो है राहगीरों को भी काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ा, इतनी भीड़ लगी हुई है जो है।
कड़ी सुरक्षा के बीच बिहार शरीफ के नालंदा कॉलेज में दूसरे चरण के चुनाव के मतगणना का कार्य शुरू हो चुका है। गिरियक और थरथरी प्रखंड के कुल 14 पंचायतों के जनप्रतिनिधियों के भाग्य का फैसला आज हो जाएगा। ऐसे में व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए सदर डीएसपी और एसडीओ ने खुद कमान संभाल ली है। ट्रैफिक व्यवस्था को दुरुस्त रखने के लिए शहर में कई जगहों पर अतिरिक्त सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। साथ ही साथ प्रत्याशियों की गाड़ियों के लगाने के लिए अलग से सोगरा कॉलेज के मैदान में पार्किंग की व्यवस्था भी की गई है। सदर एसडीओ कुमार अनुराग ने बताया कि सभी पदों के लिए अलग अलग काउंटर की व्यवस्था की गई है। शांतिपूर्ण तरीके से मतगणना चल रही है। वहीं सदर एसडीपीओ डॉक्टर शिबली नोमानी ने बताया कि मतगणना केंद्र के अंदर से लेकर बाहर तक सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। ट्रैफिक की समस्या ना हो, इसे लेकर अतिरिक्त बलों की तैनाती कर ट्रैफिक व्यवस्था को रेगुलेट किया जा रहा है। तो कड़ी सुरक्षा के बीच मतगणना की जा रही है। मतगणना को लेकर सुरक्षा व्यवस्था सख्त देखने को मिल रही है। अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती भी की गई है। गिरियक और थरथरी प्रखंड के कुल 14 पंचायतों के जनप्रतिनिधियों के किस्मत का फैसला आज हो जाएगा। ऐसे में व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए सदर डीएसपी और एसडीओ ने खुद कमान संभाल रखी है। ट्रैफिक व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए शहर में कई जगहों पर अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। इसके अलावा प्रत्याशियों के गाड़ियों के लगाने के लिए अलग से कॉलेज के मैदान में पार्किंग की सुविधा भी दी गई है। तो वही इस मौके पर सदर एसडीओ कुमार अनुराग के द्वारा जानकारी दी गई कि सभी पदों के लिए अलग अलग काउंटर बनाए गए हैं। शांतिपूर्ण ढंग से मतगणना का काम चल रहा है। तो वही सदर एसडीपीओ डॉक्टर शिबली नोमानी ने बताया कि मतगणना केंद्र के अंदर से लेकर बाहर तक सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं और ट्रैफिक की समस्या ना पैदा हो इसके लिए अतिरिक्त बलों की तैनाती कर ट्रैफिक व्यवस्था को लगातार रेगुलेट किया जा रहा है। तो कड़ी सुरक्षा के बीच मतगणना जारी है। मतगणना को लेकर सुरक्षा व्यवस्था वहां पर काफी ज्यादा सख्त देखने को मिल रही है। अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती भी की गई है। गिरियक और थरथरी प्रखंड के कुल 14 पंचायत के जनप्रतिनिधियों के भाग्य का फैसला आज हो जाएगा। व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए सदर डीएसपी और एसडीओ खुद एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। दोनों ने खुद कमान संभाल रखी है। ट्रैफिक व्यवस्था को दुरुस्त रखने के लिए शहर में कई जगहों पर अतिरिक्त सुरक्षा बलों को लगाया गया है, जिससे कि ट्रैफिक व्यवस्था को रेगुलेट किया जा सके। इसके अलावा प्रत्याशियों के गाड़ियों के लगाने के लिए अलग से सोगरा कॉलेज के मैदान में पार्किंग का इंतजाम भी किया गया है।
सदर एसडीओ कुमार अनुराग ने बताया कि सभी पदों के लिए अलग अलग काउंटर की व्यवस्था की गई है। शांतिपूर्ण ढंग से मतगणना का काम जारी है। तो वहीं सदर एसडीपीओ डॉक्टर शिवली नोमानी ने बताया कि मतगणना केंद्र के अंदर से लेकर बाहर तक सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं और ट्रैफिक की समस्या ना हो इसे लेकर अतिरिक्त बलों की तैनाती कर ट्रैफिक व्यवस्था को लगातार मॉनिटर किया जा रहा है।
सब बता भाई, रुका ना।
सकते हैं पूरी शांतिपूर्वक है, सब जगह पे सभी अभिकर्ताओं के लिए बैरिकेडिंग कर दी गई है और सब निगरानी में अब अपने देख रहे हैं जिनको जिनको जिनका भी जो भी पद है उसके अभिकर्ता और जो अदरवाइज कैंडिडेट खुद आए हैं वो सभी मतगणना की प्रोसेस को खुद अपने आंखों से भी देख रहे हैं और पूरी व्यवस्था की गई है, शांतिपूर्वक चल रहा है। काउंटर आपको आप देख लीजिए, एक जैसे 6 पद हैं तो 6 पदों के लिए आपको 6 रूम्स हैं और हर रूम में 10 टेबल हैं। इस पर्टिकुलर अरेंजमेंट के साथ काउंटिंग चल।
जितने भी मतगणना से रिलेटेड प्रत्याशी इत्यादि जो भी लोग यहाँ आए हैं उन लोगों के वाहन की पार्किंग हम लोगों ने सोगरा हाई स्कूल में करवाया है और सभी चौक चौराहे जहाँ भीड़ लगने की संभावना है वहाँ पुलिस और मजिस्ट्रेट की विशेष प्रतिनियुक्ति है। ट्रैफिक को हम लोग रेगुलेट कर रहे हैं। जो मतगणना स्थल का जो गेट है नालंदा कॉलेज, जैसा आप लोग देख रहे हैं, यहाँ हम लोग 100 मीटर राइट और लेफ्ट में किसी भी परिस्थिति में भीड़ यहाँ जमा नहीं है, उसको हम लोग इंश्योर कर रहे हैं।
अगली खबर मधुबनी जिले से है, जहां पर खुटौना थाना क्षेत्र में मुखिया प्रत्याशी मनोज सिंह ने 17 लोगों के साथ वोट से इनकार करने वाले व्यक्ति को बेरहमी से पीटा है। बताते चले कि सिकटी याही पंचायत के वार्ड नंबर 2 और 5 के मतदाताओं का कहना है कि हम लोग दूसरे उम्मीदवार के समर्थन में थे। जैसे ही इसकी सूचना निर्वर्तमान मुखिया प्रत्याशी मनोज सिंह को लगी, वैसे ही वो गुरुवार रात करीब 8 बजे गोली और गट्टा से वार्ड के ग्रामीणों के घर में घुसकर उनको पीटने लगा, जिसमें दर्जनों आदमी घायल हो गए, जिनका इलाज स्थानीय अस्पताल में चल रहा है। लेकिन हालत नाजुक बने रहने के कारण घायलों को दरभंगा डीएमसीएच रेफर कर दिया गया है। वहीं इस घटना से आक्रोशित लोगों ने खुटौना फुलपरास मार्ग को जाम करते हुए जमकर नारेबाजी की और आरोपी को जल्द गिरफ्तार कर जेल भेजने की मांग की है। तो वोट नहीं देने पर लोगों को बेरहमी से पीटने का मामला सामने आया है। आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम किया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं लोगों में कितना ज्यादा आक्रोश देखने को मिल रहा है। आगजनी कर ये प्रदर्शन किया गया है। आपको बता दें पूरी खबर मधुबनी की है, जहां पर खुटौना थाना क्षेत्र में मुखिया प्रत्याशी मनोज सिंह ने 17 लोगों के साथ वोट से इनकार करने वाले व्यक्ति को बेरहमी से पीटा है।
क्योंकि सिकटी याही पंचायत के वार्ड नंबर 2 और 5 के मतदाताओं का ये कहना है कि हम लोग दूसरे उम्मीदवार के समर्थन में थे और जैसे ही इस बात का पता निवर्तमान मुखिया प्रत्याशी मनोज सिंह को लगा तो वैसे ही वो गुरुवार रात 8 बजे गोली और गट्टा लेकर वार्ड के ग्रामीणों के घर में घुसा और उनको पीटने लगा, जिसमें दर्जनों आदमी घायल हो गए। घायलों का इलाज फिलहाल स्थानीय अस्पताल में चल रहा है, लेकिन स्थिति नाजुक बने रहने के कारण उन्हें रेफर कर दिया गया है।
चुनाव प्रचार करके जा रहे थे 8:30 बजे। 2 नंबर वार्ड में मनोज सिंह मुखिया का द्वारा 50 आदमी आकर के गोली गट्ठा के साथ हम लोगों को घेर लिया गया और मारपीट किया गया। कहा कि तुम लोग वोट दो हमको, अन्यथा तुम लोगों को घर घुस घुस करके मारेंगे। किसी को हाथ तोड़ दिया, किसी को पैर तोड़ दिया, महिला सबको मार दिया है। कुछ लोग खुटौना हॉस्पिटल में भर्ती है, वृद्ध आदमी यहाँ से रिफर कर दिया गया जो दरभंगा में भर्ती है।
एलजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने अपने दम पर चुनावी मैदान में उतरने का निर्णय किया है। बता दें कि उन्होंने बिहार विधानसभा की 2 सीटों पर होने वाले उपचुनाव में अपनी पार्टी की तरफ से उम्मीदवार उतारने का फैसला किया है। चिराग ने कहा कि विधानसभा की 2 सीटों तारापुर और कुशेश्वर स्थान पर होने वाले उपचुनाव में एलजेपी अपने उम्मीदवार उतारेगी। चिराग ने आगे कहा कि उम्मीदवारों के चयन के लिए जल्द ही बैठक का आयोजन किया जाएगा। उन्होंने आगे कहा कि पार्टी और संगठन के लोग चुनाव लड़ने के लिए समीक्षा बैठक कर रहे हैं, जिसको लेकर जल्द ही उपचुनाव लड़ने की औपचारिक घोषणा भी कर दी जाएगी। किसी दल से समझौते के सवाल पर एलजेपी अध्यक्ष ने कहा कि हम अपनी ताकत से ही चुनाव लड़ेंगे। तो चिराग ने चुनावी मैदान में उतरने का फैसला कर दिया है। 2 सीटों पर एलजेपी अकेले उपचुनाव लड़ेगी और जल्द ही उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी जाएगी।
अगर आप देखिए, लोक जनशक्ति पार्टी का बिहार संसदीय बोर्ड का आज गठन किया गया है। सभी सदस्यों का, सभी सदस्य जो हमारे हैं बिहार संसदीय बोर्ड के आज से नामित हुए हैं। और बिहार विधानसभा में जो आपका 2 सीटों का उपचुनाव है, उसको लेकर हम लोग आने वाले 1-2 दिनों में बिहार संसदीय बोर्ड की बैठक बुलाएंगे। पार्टी की तरफ से जो निर्णय हुआ है कि पार्टी हमारी लोक जनशक्ति पार्टी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में, आदरणीय चिराग पासवान जी के नेतृत्व में दोनों सीटों पर उपचुनाव पार्टी लड़ेगी।
बिहार की राजधानी पटना में चोरी की एक बड़ी वारदात ने पुलिस को परेशान करके रख दिया है। चोरी की ये वारदात कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा के घर में हुई है, जो फिलहाल दिल्ली गए हुए हैं। कांग्रेस नेता के बेटे माधव झा ने चोरी की वारदात होने की पुष्टि की है। ये घटना पटना के हवाई अड्डा थाना क्षेत्र में हुई। वारदात के दौरान घर में उनकी पत्नी और बेटे मौजूद थे। बेटे ने बताया कि सुबह होने पर उन्हें चोरी की जानकारी हुई। चोर खिड़की के रास्ते कमरे में दाखिल हुए और करीब 2 लाख रुपए नकद के अलावा दूसरे कीमती सामान भी लेकर फरार हो गए। वहीं पुलिस ने इस पूरे मामले में 3 लोगों को हिरासत में ले लिया है। तो पटना में क्राइम आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है। कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा के घर में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है। फिलहाल पुलिस ने इस मामले में 3 लोगों को हिरासत में ले लिया है। तो बिहार में अब अपराधियों के हौसले इस तरह बुलंद हो चुके हैं कि इससे राजनीतिक गलियारों में रहने वाले लोग भी अब सुरक्षित नहीं है। बिहार कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा के घर चोरों ने रात धावा बोल दिया। चोरों ने झा के पटना स्थित आवास से नकदी और कई जरूरी कागजात चोरी कर लिए। सुबह जब लोगों ने देखा तो सारा सामान बिखरा पड़ा था। मदन मोहन झा के बेटे माधव झा ने बताया कि बीती रात चोरों ने मकान की अलमारी से कुछ जरूरी कागजात और नकदी चोरी कर लिए। पूरा सामान बिखरा पड़ा था। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। तो भैया आपको ये भी जानकारी दे दें कि मदन मोहन झा के दरभंगा स्थित आवास पर भी पिछले महीने चोरी की घटना घटी थी। चोरों ने वहां रह रहे किराएदार शंभू झा के घर से 10 लाख की संपत्ति पर हाथ साफ कर दिया था। शंभू झा का परिवार एक दिन के लिए बाहर गया हुआ था। उसी रात चोरों ने घर को निशाना बनाया था।
रहे हैं, कुछ ऑर्नामेंट्स बताए जा रहे हैं और एक सूटकेस आपको
रात में सोए हुए थे ऊपर। सुबह में करीबन 6:30 बजे जब नीचे आए तो देखा कि अंदर दरवाज़ा बंद है। जब तोड़ के प्रवेश किया तो देखा कि सारा अलमारी टूटा पड़ा हुआ है, सामान बिखरे हुए हैं और ये ग्रिल को तोड़ा गया था और कुछ कैश और कुछ ऑर्नामेंट्स एंड कुछ नए कपड़े उन्होंने चोरों ने ले गए। करीबन ये काम मेरे हिसाब से 12 से 4 के बीच में किया गया।
बताए जा रहे हैं, कुछ ऑर्नामेंट्स बताए जा रहे हैं और एक सूटकेस आपको हम दिखाते हैं आपको। सूटकेस था जिसमें कैश, वो सूटकेस है, कैश इसी में था और चोरों ने सूटकेस को तोड़ लिया है और कैश इसमें।
वहीं मुख्यमंत्री की हर घर नल से जल ड्रीम योजना मोकामा के ग्रामीण इलाकों में सुपर फ्लॉप साबित हो रही है। इस प्रखंड की मेकरा पंचायत के वार्ड नंबर 3 में योजना का कबाड़ा ही निकल गया है। वार्ड के लोगों को आज तक नल का जल नसीब नहीं हुआ है। लोग कुएं का ही गंदा पानी पीने के लिए मजबूर है। और हैरानी की बात तो ये है कि मोकामा प्रखंड के इस वार्ड के लोगों को पंडारक ब्लॉक के कुएं का ही आसरा रह गया है और वह भी गंदा पानी ही नसीब हो रहा है। कुछ लोगों की जिंदगी चापाकल के सहारे कट रही है। ऐसे में सीएम की ड्रीम योजना पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। तो हर घर नल से जल योजना फेल साबित हो रही है। चाहे प्रशासन इस योजना को लेकर लाख दावे कर ले, लेकिन धरातल पर इस योजना का लाभ लोगों को आज भी नहीं मिल पा रहा है। ये पूरा मामला मोकामा के मेकरा पंचायत के वार्ड नंबर 3 का बताया जा रहा है, जहां आज भी लोगों को शुद्ध पीने का पानी नहीं मिल रहा है। लोग आज भी गंदा पानी पीने को मजबूर है। और हैरानी की बात तो ये है कि मोकामा प्रखंड के इस वार्ड के लोगों को पंडारक ब्लॉक के कुएं का ही आसरा रह गया है और वह भी गंदा पानी ही मिल रहा है। कुछ लोगों की जिंदगी चापाकल के सहारे ही कट रही है। तो ऐसे में सीएम की इस ड्रीम योजना पर सवालिया निशान बार बार खड़े हो रहे हैं।
यहाँ से पानी कुइयाँ से खाना बनाते हैं, पानी पीते हैं, ये पानी सब चीज़ करते हैं और कर कर के जाते हैं पंडारा वाला पानी से नहाने को ब्लॉक में जाते हैं सर। सरकारी पानी नल कुइयाँ कोई नहीं दिया सर, न कल नल कोई नहीं दिया सर। यही पानी से नहाते हैं, यही पानी से खाना पकाते हैं।
आंगनबाड़ी सेविका बच्चों के राशन पर अब भी डाका डाल रही है। ये ताजा मामला बगहा के मधुबनी प्रखंड के खोतहवा पंचायत के वार्ड नंबर 15 के आंगनबाड़ी केंद्र संख्या 62 का है, जहां कम राशन देने और मानक के विपरीत वितरण प्रक्रिया को लेकर लाभार्थियों ने विरोध प्रदर्शन किया। आक्रोशित महिलाओं ने आला अधिकारियों से शिकायत की बात कही है। साथ ही एक परिवार में 4 लाभार्थियों में सिर्फ एक ही पैकेट दिया गया, जिससे लाभार्थी भड़क गए और विरोध प्रदर्शन करते हुए सेविका का घेराव किया गया। लाभार्थियों ने बताया कि सरकार द्वारा निर्देशित राशन में वजन तौल घटाकर चोरी की गई है। काफी लाभार्थी परिवारों को राशन भी नहीं दिया गया। इस मामले में महिलाओं ने शोर शराबा मचाया, जिसके बाद ग्रामीणों की भीड़ जमा हो गई। वहीं मामला बढ़ता देख मौके पर स्थानीय लोगों ने बीच बचाव किया और मामले को शांत कराया। ग्रामीणों ने बताया कि 50 लोगों का अंगूठा लगाकर सिर्फ 9 लोगों को ही राशन दिया गया है और उसमें भी कटौती की गई है। तो कम राशन वितरण को लेकर महिलाओं ने विरोध किया, सेविका को बदलने की मांग की है। बच्चों के राशन को लगातार इस सेविका डकार रही है।
वार्ड केंद्र नंबर 62 है, आप तारा देवी सहायिका है, खोतावा पंचायत।
कौन पंचायत है?
आ जब बांटती है ना 10 आदमी को बांट देती है और चावल दाल हो राशन सोयाबीन सब चुरा कर रख लेती है, कापी छुपा कर लिखती है। एक आध आदमी से 2-2 3-3 गो निशान लेती है।
है कितना बा?
तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के भूगोल विभाग में बिहार झारखंड ज्योग्राफिकल एसोसिएशन के 22वें अधिवेशन का आयोजन किया गया। TMBU भूगोल विभाग के अध्यक्ष और सेमिनार के आयोजक प्रोफेसर संजय कुमार झा ने बताया कि इस सेमिनार का विषय है problem and prospect of rural industry in India. इस विषय पर विद्वानों के द्वारा तकनीकी सत्र में चर्चा की गई। चर्चा में इस बात पर जोर दिया गया कि भारत गांवों का देश है और ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योग के विकास की योजना किस तरह लोगों तक पहुंचाई जाए।
Small industry, even in the rural sector. Global competence, उसके लिए बिहार झारखंड ज्योग्राफिकल एसोसिएशन का ये 22वां अधिवेशन है जो भागलपुर विश्वविद्यालय के स्नातकोत्तर भूगोल विभाग में आयोजित किया गया है। इस सेमिनार का जो टॉपिक है कि problem and prospect of rural industry in India, इसके संदर्भ में जो है ये 2 दिन तक इसमें टेक्निकल सेशन चलेगा और इसमें गहन चर्चा की जाएगी कि भारत गांव का देश है, यहाँ कुटीर उद्योग का कैसे विकास किया जाए और भारत को कैसे आत्मनिर्भर बनाया जाए।
रेलवे ट्रैक पर ट्रेन की चपेट में आने से मरने वाले लोगों के अंतिम संस्कार के लिए रेल प्रशासन के द्वारा 5000 रुपए की राशि निर्धारित की गई है। इस राशि से ट्रेन से कटने वाले लोगों का अंतिम संस्कार कराया जाता है। बावजूद इसके कुछ ऐसे सौदागर हैं जो शव का सौदा करने से भी बाज नहीं आते और ऐसे कारनामे कर देते हैं जो मानवता को भी शर्मसार कर दे। ऐसा ही एक मामला बक्सर के स्थानीय पोस्टमार्टम हाउस में उस समय देखने को मिला जब ट्रेन की चपेट में आकर मौत के शिकार हुए शंकर का शव पोस्टमार्टम के लिए लाया गया, लेकिन मौके पर जीआरपी के द्वारा भेजे गए सफाई कर्मी ने शव को बंधक बना लिया और ये कहा कि जब तक मरीज के परिजन उन्हें 3000 रुपए रिश्वत नहीं देंगे तब तक वह शव का पोस्टमार्टम नहीं होने देंगे। काफी मिन्नत करने के बाद जब सफाई कर्मी नहीं माना तब जाकर मृतक के परिजनों ने किसी तरह 1000 रुपए की राशि का भुगतान किया और शव का पोस्टमार्टम कराया। हालांकि इस बीच मौके पर मौजूद एक युवक ने इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो बना लिया और सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया।
अभी ये तो
मैंने गोल पे।
माने कोई के दुख न मत करो।
बगहा के रामनगर थाना क्षेत्र के मठिया पंचायत के वार्ड नंबर 13 में कुछ अजीबो-गरीब नजारा देखकर ग्रामीणों में दहशत का माहौल बन चुका है। ग्रामीणों द्वारा अलग वेशभूषा वाले असामाजिक तत्वों को देखने की खबर मिली है। एक ग्रामीण ने बताया कि आधी रात को 4 लोगों को असलहे के साथ गन्ने के खेत से निकलकर गांव के शमशान घाट जाते हुए देखा गया है और इस तरह की सूचना आम होने पर थाना अध्यक्ष ने ग्रामीणों से पूछताछ की, जिसके बाद बगहा एएसपी देवेश कुमार मिश्रा के नेतृत्व में एसटीएफ और रामनगर पुलिस के साथ पूरे क्षेत्र में सर्च अभियान चलाया गया। इस तरह की चहलकदमी की सूचना तत्काल थाना प्रभारी को देने के लिए आम लोगों से अपील की गई। बताते चले कि पंचायत चुनाव को लेकर पुलिस प्रशासन मुस्तैदी से काम कर रहा है, तो असामाजिक तत्वों को देखकर ग्रामीण डर गए। पुलिस ने इसके बाद सर्च अभियान चलाया। थाना अध्यक्ष ने ग्रामीणों से पूछताछ की और आगे भी इस तरह की सूचना देने के लिए आम लोगों से पुलिस ने अपील की।
7-8 के बीच में ग्रामीणों को एक सूचना मिली थी, कुछ लोग जिनके पास संभवतः हथियार हो, इनके गांव के बगल से गुजरा है। तत्काल मैंने अपने पुलिस बल को भेजा था, ग्रामीण भी थे। करीब 12 बजे तक हम लोग सत्यापन किए, लेकिन कहीं कुछ ट्रेस नहीं मिला। आज फिर सूचना मिली कि गांव के बधार में खजुरिया के सामने जो चिमनिया टोला है, कुछ महिलाएं घास के लिए गई थी। कुछ लोगों को ईख में खड़खड़ाहट की आवाज़ सुनाई पड़ी और ये लोग डर के मारे वहां से चली आई।
बेखौफ चोरों का आतंक थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। आए दिन चोरों के द्वारा चोरी की वारदातों को अंजाम दिया जा रहा है और पुलिस कार्रवाई के नाम पर सिर्फ और सिर्फ खानापूर्ति ही करती नजर आ रही है। बेखौफ चोरों ने एक बार फिर पुलिस को खुली चुनौती देते हुए नया टोला स्थित वरिष्ठ अधिवक्ता नवल किशोर प्रसाद सिंह के बंद घर का ताला तोड़ दिया और कैश समेत 30 लाख रुपए की संपत्ति पर हाथ साफ कर डाला। इस घटना के संबंध में अधिवक्ता नवल किशोर ने बताया कि इलाज करवाने के लिए वो पूरे परिवार के साथ पटना गए हुए थे और इसी दौरान चोरों ने इस वारदात को अंजाम दिया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट चुकी है।
गोल्ड का बहुत सारा था।
वाला किया है।
यहाँ तो पूरा चोर, मतलब चोरी क्या, पूरा सामान ही उठा के ले गया।
अच्छा, कहाँ गए हुए थे आप लोग, क्या क्या
नहीं, हम तो उड़ीसा में रहते हैं। अभी बाबूजी का तबीयत खराब हुआ था ना, तो पटना आए थे।
अच्छा।
तो आज आए थे घर देखने के लिए कि थोड़ा सा पौधा वौधा है, बाबूजी बोले जाओ देख के आओ। तब आए तो देखे कि सारा टूटा हुआ है, खुला हुआ है, सब चोरी किया हुआ है।
क्या क्या ले गया?
गोल्ड का बहुत ज्वेलरी था, सिल्वर का बहुत ज्वेलरी था, फिर पुश्तैनी जो बहुत चीज़ था, गोल्ड का बहुत।
चलिए फिलहाल के इस बुलेटिन में मेरे साथ बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।